नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। अगर आपके ज़िंदगी में सब अच्छा चल रहा है, सब कुशल मंगल है, आप चाहते हैं कि ये कुशल मंगल, ये अच्छाई आपके ज़िंदगी में चलता रहे, तो महाशिवरात्रि के दिन आपको क्या खास उपाय करना है, क्या भगवान शिव को अर्पित करना है, तो बने रहिए हमारे साथ। महाशिवरात्रि पर हर संकट से मुक्ति मिलेगी और हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि के दिन राशि के हिसाब से आपको क्या अर्पित करना है। लेकिन उससे पहले जो मुख्य बात है उसकी हम चर्चा करते हैं। देखिए, महाशिवरात्रि का उत्सव भगवान शिव शंकर के विवाह के रूप में मनाया जाता है। शिवरात्रि की रात शिव से शक्ति का मिलन का रात होता है और इस दिन, इस रात को अगर आप कुछ खास उपाय करते हैं तो भगवान शिव खुश होकर आपका भाग्य संवार देंगे। तो हम सीधा चलते हैं राशि के हिसाब से आपको क्या अर्पित करना है महाशिवरात्रि के दिन। सबसे पहली बात, मेष राशि। देखिए, मेष राशि के लोगों को शिवलिंग पर लाल कनेर के फूल चढ़ाने चाहिए। इससे आपको संतान की प्राप्ति होगी। अगर आपको संतान होने में कोई मुश्किल हो रही है तो महाशिवरात्रि के दिन आप निश्चित रूप से लाल कनेर के फूल भगवान शिव को अर्पित करें, आपको जो संतान की समस्या है वो दूर हो जाएगी। हम बात करते हैं वृषभ राशि की। देखिए, वृषभ राशि वालों को शिव मंदिर में नारियल तेल का दीपक जलाना चाहिए। इससे आपके घर में जो कलह है, जो क्लेश है, वो खत्म हो जाएगा। अब हम बात करते हैं सीधा मिथुन राशि का। मिथुन राशि वालों को मिश्री के जल से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। इससे आपके जिंदगी में जो वाद विवाद है उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। कर्क राशि, शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर आंकड़े के फूल चढ़ाए, आपको धन में सफलता मिलेगी। अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से आपको धन में सफलता मिलना ही मिलना है। इसके बाद हम बात करते हैं सिंह राशि। महाशिवरात्रि के दिन नारियल पर मौली बांधकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। इससे आपको मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगा। आपके ज़िंदगी में जो मेंटल टेंशन है उससे आपको इससे निजात मिलेगा। कन्या राशि, कन्या राशि वालों को शिवलिंग पर पीपल के पत्ते चढ़ाने चाहिए महाशिवरात्रि के दिन। इससे आपको आर्थिक हानि से बचाव होगा। अगर आपके ज़िंदगी में कोई आर्थिक हानि होने वाली होगी तो इससे निश्चित रूप से इससे आपका आपका बचाव होगा। इसके साथ साथ हम बात करते हैं तुला राशि एंड वृश्चिक राशि का। देखिए, तुला राशि वालों को शिवलिंग पर गन्ने के रस से अभिषेक करना चाहिए। इससे आपको धन की प्राप्ति होगी। वृश्चिक राशि, शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाएं, नौकरी में आपको प्रमोशन मिलेगा। अगर आप शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते हैं तो निश्चित रूप से आपको नौकरी से संबंधित जो भी समस्या है उसका समाधान होगा और आपको प्रमोशन भी मिलेगा।
इसके साथ साथ धनु राशि, धनु राशि को शिवलिंग पर पीले कनेर के फूल चढ़ाने चाहिए। इससे आपका सौभाग्य उज्जवल होगा और भाग्य भी आपका साथ देने लगेगा। तो निश्चित रूप से महाशिवरात्रि के दिन आप शिवलिंग पर पीले कनेर का फूल चढ़ाए, आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाएगी। अब हम बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों को शमी पत्र मिले जल से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। इससे आप दुर्भाग्य से बचे रहेंगे। अगर आपके ज़िंदगी में कोई भी दुर्भाग्य आने वाली है तो आप उससे बचे रहेंगे। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि। महाशिवरात्रि के दिन तिल के तेल से शिवलिंग का अभिषेक करें, आपका दाम्पत्य जीवन सुखी बना रहेगा। आपके ज़िंदगी में अगर दाम्पत्य जीवन जो आपकी पति पत्नी का रिलेशन अच्छा नहीं है तो रिलेशन अच्छे हो जाएंगे। मीन राशि, मीन राशि वालों को केसर से मिले जल से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। इससे आपके शत्रुओं से आपको मुक्ति मिलेगा। तो मैंने आज आपको बताया कि राशि के हिसाब से महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को क्या अर्पित करना है, ताकि आपके ज़िंदगी में जो अच्छाई, जो शुभ मंगल चल रहा है वो चलता रहे और साथ में अगर आपको कोई समस्या है तो वो भी दूर हो जाए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि उनके ज़िंदगी में अगर कोई समस्या है या कोई दिक्कत है तो इन चीज़ों का उपाय करके महाशिवरात्रि के दिन वो भी अपनी ज़िंदगी को सुखी बना सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को ऐशो आराम की ज़िंदगी बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।